हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर जिसका नाम है Scoop Chocolate. फ्रेंड्स, ज़िंदगी का असली मज़ा खाने में और खाने में आज के लिए हम लेके आए आपके लिए Cadbury Dairy Milk Silk roasted almond. Friends, तो आज हम इसका अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखना, बहुत ही मज़ा आएगा। किसकी किसकी फेवरेट है कमेंट करके ज़रूर बताना। तो वीडियो को लाइक भी कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं इस कमाल के वीडियो को। तो ये आता है फ्रेंड्स अस्सी रुपये में, काफ़ी अच्छा चॉकलेट है, पर्सनली मुझे बहुत ही पसंद है, तो आपको भी पसंद ही होगा। काफ़ी Dairy Milk के चॉकलेट काफ़ी अच्छे आते हैं फ्रेंड्स। तो Dairy Milk silk roasted almond, अंदर रोस्टेड आलमंड है या नहीं है वो हम इसे अनपैक करके देखेंगे, यानी खोल के देखेंगे। तो चलिए इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। तो ऊपर से ऐसे मैंने खोल लिया है, साइड में से थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे, ताकि अंदर से जो कागज़ आता है उसका फट ना जाए। पूरा निकालना है हमें अंदर से। तो ये पूरा निकाल चुके हैं हम, जो कि सिल्क सिल्क लिखा हुआ है फ्रेंड्स, सिल्क सिल्क लिखा हुआ है, पूरे पेपर पे सिल्क सिल्क लिखा हुआ है। पेपर क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। एक बार फिर से कह रहा हूँ फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना फ्रेंड्स। अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना फ्रेंड्स। तो चलिए निकालते हैं इसे, साइड में रखते हैं पेपर को। पेपर कुछ काम का नहीं है अभी। और ये चांदी की परत चढ़ी हुई है, ऊपर सोना है अंदर चांदी है। मजाक कर रहा हूँ फ्रेंड्स। तो चलिए इसे खोल लेते हैं, अंदर से कैसी चॉकलेट निकलती है देख लेते हैं फ्रेंड्स। काफ़ी अच्छा पैकिंग किया गया है, ये फ्रीज में से मैंने अभी निकाली है, तो देख लीजिए फ्रेंड्स। आपके मुंह में अगर पानी आया है तो कमेंट करके ज़रूर बताना, और आपको कैसी चॉकलेट पसंद है वो भी कमेंट करके ज़रूर बताना फ्रेंड्स। तो चलिए इसे देख लेते हैं खोल के। तो देख रहे हैं फ्रेंड्स, कैडबरी कैडबरी लिखा हुआ है पूरी चॉकलेट्स पे। One two three four five six seven eight nine nine ten and eleven twelve, twelve chocolate है, जो कि बारह पीस है इसके अंदर। और ये पीछे आलमंड दिए गए हैं पूरे छः बारह, पूरे बारह आलमंड्स दिए गए हैं, लेकिन अलग-अलग है, कुछ पीस के ऊपर नहीं है, कुछ में दो, कुछ में एक, कुछ में नहीं है। तो चलिए इसे कट करके देख लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, रोस्टेड आपको बीच में लगा हुआ दिखेगा फ्रेंड्स, रोस्टेड है पूरा, मज़ा आ गया, काफ़ी मस्त है फ्रेंड्स चॉकलेट। आप भी लाइए खाइए, मुझे बहुत ही अच्छा लगा। चॉकलेट काफ़ी अच्छी है फ्रेंड्स।
कमेंट करके ज़रूर बताना आपको ये चॉकलेट पसंद है या नहीं है, ज़रूर बताना। और वीडियो को ज़रूर से लाइक कर देना फ्रेंड्स। आपके लिए हम ऐसे ही नई नई वीडियोस लाते रहते हैं। आप कमेंट करके लिखोगे जो भी वो वीडियो हम बनाएंगे। ज़्यादा कमेंट जिसमें ज़्यादा कमेंट जिसमें होंगे हम वही वीडियो बनाएंगे फ्रेंड्स। इसीलिए कह रहा हूँ कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कौन सी चॉकलेट पसंद है। हम उसी का अनबॉक्सिंग करेंगे, रिव्यू करेंगे और आपको बताएंगे कि चॉकलेट कैसा है फ्रेंड्स। तो चलिए इसे वापस से पैक कर लेते हैं फ्रेंड्स। कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और लिख के ज़रूर बताना कि आपको कौन सी चॉकलेट पसंद है फ्रेंड्स। तो पर्सनली बोल रहा हूँ, ज़रूर लिखना। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में friends. Tata, bye bye and take care.